हेलो एव्रेवन आज बनाएंगे टेस्टी और एक अलग फ्लेवर के साथ मिंट यानि पुदीने और अद्रक की चाय जो आपको रिफ्रेश कर देगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना तो पुदीने और अद्रक की चाय बनाने के लिए सबसे पहले एक चाय के पैन में ड करेंगे और हम दो लोगों के लिए मेंस दो कप चाय बना रहे हैं तो जब तक पानी बॉल हो रहा है तब तक अद्रक को कूट का त्यार कर लेंगे तो डेल इंच टुकड़ा अद्रक का लेंगे और अच्छे से कूट लेंगे बहुत जादा स्ट्रॉंग फ्लेवर चाहते ह तो इधर पानी भी बॉल होने लगाए तो पानी मैंने हाफ कप एक्सट्रा इस दे लिया है क्योंकि चाय पकते वक काफी कम हो जाती है तो अब इसमें रालेंगे अद्रक और इसी के साथ डालेंगे टू टी स्पून चाय पत्ती स्ट्रॉंग या कड़क चाय पीनी हो तो व अब इसमें डालेंगे एक कप दूड और अब फ्लेम हाई करेंगे और एक बॉल आने देंगे तो चाय में एक बॉल आ गया है अब फ्लेम मीडियम टू हाई करेंगे और देल से दो मिनट चाय को पकाएंगे तो दो मिनट हो गया है चाय में बहुत अच्छा कलर आ गया है गैस बंद करेंगे और चाय को गर्म गर्म सर्व करेंगे बहुती टेस्टी और फ्लेवरफुल चाय बनी है ट्राइ करें और अपने फैमिली और गैस्ट को खुश करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तब तक आप इसे बनाएं और इंजॉई करें